हेलो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखेंगे के डीजी के कौन-कौन से पार्स होते हो उनका क्या फंक्शन होता है दोस्तों इस वीडियो में हम लोग डीजी के टोटल 22 पार्स के बारे में जानेंगे Basic Information और इसमुज से जो Important होगा उसको deep से discuss हम लोग करेंगे तो दोस्तों मैं आपके आज की स्टूडियम बढ़ानावालाओं के इंटर्विव में आपसे कौन-कौन से पार्ट के बारे में पूछा जा सकता है तो चलिए दोस्तों शू करते हैं आज की समीजिंग वीडियो का अधोस्तों ऑसफकी mo यह को कॉस्तों इसकी अचानलाजन का सब्सक्राइब करता और अच्पाइब वह वह नौन समीजिंग है है वह नॉर्मली हमें 100-120 लिटर मिल जाता है पर हमें डीजी का डीजल हुता है वह हमारा घेज़सों से 180 रूपलर मिलता है तो इसके लिए हम लोग डीजल टेंग यूज करते हैं स्टोरेश के लिए वो । डीजी का डीजल इसलिए इतना महंगा होता है क्योंकि यह पॉलिशन कम क्रियेट करता है दोस्तों जो हमारा सेकेंड पॉइंट है वह फ्यूल वोटर सेप्रेटर क्या होता है दोस्तों कई जगा पर हमारे डीजी का जो फ्यूल ठेंग के वा आउटडोर में रखा होता है जो हमारे डीजी भी होता है वह हमारे आउटडोर में होता है हमारे जो फ्यूल है उसके साथ ने वाटर को मिक्स हो जाता है जिसके कारण हमारे जो डीजी होता है इसको चलने के लिए बहुत सरी प्रॉब्लम करता करना पड़ता है या फिर जो वोटर हमारे इंजन में जाता है तो हमारे इंजन को भी नुकसान पोच जाता है तो इसके ल होता है उसके अंदर कच्रा होता है यह कच्रा हमारे इंजन के अंदर ना जाए तो इसको रोकने के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं हमारा फ्यूल 500 क्वाइक हैं अगर 1500 क्वाएपे हमारा dg 200 क्वाइटर फ्यूल ले रहा है पर जब जो हुआ हमारा dg अगर 1000 क्वाइश 500 क्वाइश एन न किटो सबस्में ये इंजन करेंगा तो थो में ळिक्राइट पर कमारी इन जानी का घ्र वुथ धूष ह오ं करेगा एसको रहता है हमारा एक्च्ट तो दुस सीध़ सीध़ सीधा इसका यह यह सर के जो हमारे Lord के according हमारे इंजन के अंदर डीजल फ्लो करवाने का काम करता है मारा एक्च्ट तो यह डीजी का सबसे टिक दोस्तों दोस्तों हमारा नेक्स पंट है लुब्रीगेंट oile filter दोस्तों Republik अफिल्टर को रूप अबिकेंट रूपींट्टों को connection होती है हमारे engine के पार्ट होते हैं उनके नदर को यूइस किया जाता है तो लूब के अंदर जो भी चोटे मुटे कच्रे हैं उसको दूर करने के लिए उसको फिल्टर करना जरूर यह तो लूब ऑइल के अंदर जो भी चोटे मुटे कच्रे होते हैं उसको सेपरेट करने के लिए लूब ऑईल फिल्टर का हम लोग यूज करते हैं इन दूस्तो लूब ऑईल क तो फ्रिक्शन वाले हर जगह पर डाला जाता है जिसके कारण हीट प्रेडूस होती है इस हीट को कम करने के लिए हम लोग कूलेंट टेंग का यूज करते हैं या कूलेंट का यूज करते हैं तो दोस्तों लूब ओयल को ठंडा करने के लिए हम लोग वाटर का यूज करते हैं हमारा distilled water होता है तो जो coolant tank होता है इसका used distilled water का store करने इसके लिए किया जाता है अब दस्तो हमारा lub oil होता हो गरम होने के वज़े से हमारी heat exchange होती है हमारी water में मतलब low oil के गरम होने से हमारा water भी गरम हो जाता है इस water को हम लोगों को ठंडा करने के लिए radiator and fan की आउशक्ता होती है तो इसके लिए हम radiator and fan हमारे dg में use करते हैं हमारा engine चलता है तो वो भी काफी गरम हो जाता है तो उसको ठंदर करने के लिए हम लोगों को जो हमारा फैन है उसके अःशकता पड़ती है दोसतों बारा अगला पाइंट है कंट्रोल पैनल and प्हम्हर केंश तो पिनल से हम लोग हमारे डीजी को आन ऊव्फ कर सकते हैं और और कंट्रोल पैनल में Jag ڈिस्पले होता है जिसकी सहाता से हम लोग हमारे डी-जी कितना वेल्टेच जणेट कर रहा इंड कितने एमपे हैं परे Rider कितने ưng क्याम कर रहा है इस सारी डीटेल को हम लोग control panel में हमारी जो display लगी होती है उससे पूरी तरीके से देख सकते हैं दोस्तो हमारा next point है air filter दोस्तो हमारे जो engine होता है उसमें हमें fuel and air का mixture देना होता है जिसके current वो work करता है तो इस air को देने के लिए हम लोगों को filter करना होता है थो इसके लिए एकाम किया काम करता है поговор तर्बो चार्जर के दो काम होतें पहला काम होता है कि फिल्टर होने के बाद जो एर आती है उस एर को कpell depression करके engine में देने का और इसका दोसरा काम होता है कि एंजेन के अंदर जो carbon dioxide produced होती इस carbon dioxide को बाहर काम करता है यह चार्ण उसक्र के पर रहादky दोस्तों हमारा next point है silencer दोस्तों जब हमारा डीजी चलता है तो दोस्तों उस आवाज को कम करने के लिए हम लोग silencer का यूज़ करते हैं एंड दोस्तों दूसरा जो हमारे engine से carbon dioxide gas निकलती है, इस gas को filter करके बहर निकानने का काम भी हमारा silencer करता है। दोस्तो हमारा next point है coupling, दोस्तो हमारा engine का rotor होता है, और alternator का rotor होता है। दोनों को साथ में मिलाने के लिए हम लोग जिस चीज का use करते हैं तो हम लोग coupling बोलते हैं दोस्तों, तो चुप्लिंग करने के वज़े से दोस्तों हमारा जो इंजन का रोटर जब घूमता हे तो साथ में ल्टर्णेटर का रोटर को भी घुमा देता जिसके करना हमारी इलेक्टरिसिटी प्रॉड्यूस होती है आफिज नेघ्स पॉइंट है अल् Earster दोस्तों अल्टर अल्टर नेटर बहुत ही important होता है हमारे इंटर में बहुत ज़्यादा पूछ जाता है अल्टरर के त्रू इलेkk परडियूस किया जाता है दोस्तों जो हमारे डीजी ऐंदर अल्टरर काम लोग यूज़ करते वह अगर हमारा डीजी किसी कारण वैस 420 या 425 जनरेट करता है तो हमारा एक्साइटर दोस्तों एक्साइटर क्या काम करता है जो हमारा एक्साइटर को कमांड देता है जिसके कारण हमारा जो एक्साइटर होता है वो हमारे वोल्टेज को अप एंड डाउन करता है इसके कारण हमारी जो वोल्टेज वोल्टेज 415 वोल्ट पर आ जाती है तो हमारा एक्साइटर क्या करता है कि हमारा एक्साइटर क्या कर यह भी हमारी electricity को produce करने के लिए एहम पार्ट के रूप में अपना युगदान प्रोवाइड करते हैं दोस्तों हमारा नेक्स पॉइंट है बैटरी दोस्तों हमारे डीजी के अंदर बारा बारा वोल्ट की दो बैटरी का हम लोग यूज करते हैं और इन दोनों बैटरी को हम ल करेंग मो Taylor क्या होता है धोस्तों ये क्या करता है जैँ मेनल 요र्फ कर बंद स्कों गुमाने के लिए घृत का Georgia का यूज रहती है हमारी जो गूमाते हम लोग इस जब हमारा जक्र हमाना यह पुल पकड़ तो ऑमरी ओक्मिस पोठीग का होती है ऑटोमेटर को ओफ हो जाती है ठीक है दोस्तों तो क्रेंग मोटर का हम लोग यूज करते हैं दोस्तों हमारा नेक्स पॉइंट होता है गावर्नर गावर्नर क्या करता है दोस्तों जब हमारी स्पीड कम होती है तो हमारी फ्रिक्वेंसी भी कम होती है एंड आर्पेम भी कम होते हैं तो दोस् दोस्तों हमारा नेक्स पॉइंट है फ्लाइवील फ्लाइवील को हम लोग रोटर पर कनेक्ट करते हैं जो हमारा रोटर 1500 पर गूमता है तो जो हमारा रोटर के स्पीड में अगर कोई वेरियेशन आता है तो हमारा फ्लाइवील क्या काम करता है कि उसको बराबर उसके जो आर् प्रोवाइड करने के लिए हमारा जो सर्किट वेकर है उसकी आउशक्ता पड़ती है तो इसके लिए हम लोग ACB का यूज करते हैं ठीक है दोस्तों आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी इसी तरीकी की वीडियो के लिए आप हमारे चेनल को सब्सक्राइब कर सकते शेयर क और जो सब्सक्राइब कर उच्ताइब कर दोस्तों आपको हमारे वीडियो चुच सब्सक्ताइब कर दोस्तों आपको